हेलो दोस्तों, देखिए ये पीवीसी इलेक्ट्रिक बोर्ड है और यहाँ पे देखिए आज जो है हम बहुत ही आसान तरीके से इसको कैसे आप अगर कट करना है इसको कैसे कट करेंगे ये तरीका मैं यहाँ पे आप लोग को जो है दिखाने वाला हूँ। क्योंकि बहुत सारे भाई लोग हैं जो है यहाँ पे छेनी हथौड़े का इस्तेमाल करते हैं और इसको कटने के बजाय जो है इसको तोड़ करके ख़राब कर देते हैं। तो ये PVC Board जो है अपने जो केसिंग पाइप का जो वायरिंग होता है उसमें इस्तेमाल होता है। तो ये देखिए ये केसिंग पाइप का टुकड़ा है। तो ये केसिंग पाइप अगर आप लेंगे, देखिए इस ये स्विच का जो साइज़ है, ये स्विच का साइज़ का बराबर ये आता है। थोड़ा सा टाइट होगा लेकिन आपको जो है आराम से इससे जो है आप नाप लेकर के आराम से कट सकते हो। देखिए तो यहाँ पे देखिए मैं ये जो केसिंग पाइप है इसका एक पीस मैं यहाँ पे ले रहा हूँ। ये देखिए मार्किंग करके रखा हूँ, तीन स्विच चार स्विच जितना नाप के हिसाब से आता है मेज़रमेंट। तो यहाँ पे देखिए मेरा एक सॉकेट और चार स्विच यहाँ पे लगने वाला है। तो देखिए ये केसिंग पाइप के ज़रिए मैंने यहाँ पे जो है मार्किंग करके रखा है। बहुत ही आसान तरीके से आप इसको काट सकते हो, बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। यहाँ पे दो दो ही सेकंड में जो है आप एक बोर्ड जो है यहाँ पे तैयार कर लोगे। तो यहाँ पे मैं कोई छेनी हथौड़े का इस्तेमाल करने वाला नहीं हूँ और जो तरीका मैं अपनाता हूँ मेरे लिए जो है काफ़ी सारे लोगों को मैंने देखा है, लेकिन आ, मैं जो तरीका अपनाता हूँ वो तरीका जो है सबसे मुझे जो है आसान लगता है, लेकिन थोड़ा सा डेंजरस है, थोड़ा सा रिस्की है। आपको ध्यान से यहाँ पे काम करना है। जो चीज़ मैं यहाँ पे इस्तेमाल करने हो कट करने के लिए बहुत ही रिस्की है। थोड़ा सा भी आप इधर उधर हो जाओगे तो फिर आपको जो है चोट लगने का बहुत ही चांसेस है। देखिए ये कटर है, तो ये कटर बहुत ही शार्प होता है, बहुत ही तेज़ धार होता है यहाँ पे। और ये पीवीसी बोर्ड जो होता है, प्लास्टिक का जो भी switch board होता है, बहुत ही नरम होता है। तो देख सकते हो यहाँ पे मैं थोड़ा सा जो है अपना जो कैमरा है इसको थोड़ा सा एक जगह में जो है मैं थोड़ा सा फिक्स कर देता हूँ। उसके बाद थोड़ा सा अगर आप लोगों को दिखाएंगे, थोड़ा सा एक वेट कीजिएगा, थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ये तीस चालीस रुपये पचास रुपये में अच्छा क्वालिटी का जो है पचास रुपये में आ जाता है। आपको यहाँ पे छीनी हथौड़े का ज़रूरत नहीं है, हेक्सो ब्लेड वगैरह का ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इस तरह से इसको खींचना है, कट करके भी मैं दिखाऊंगा, तरीका मैं यहाँ पे बता रहा हूँ आपको। जो है ब्लेड जो है, जो कटर का ब्लेड है इसको जो है ज़्यादा फुल जो है आपको निकालना नहीं है, थोड़ा सा हल्का सा आपको निकालना है। जितना आपको कट करने का ज़रूरत है उतना ही निकालना है। निकाल करके आपको यहाँ पे कट करना है। तो थोड़ा सा देखिए मैं यहाँ पे अपने मोबाइल को रख देता हूँ और यहाँ पे कट करके दिखा रहा हूँ। देखिए
ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯗꯤ ꯆꯥꯗꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝ
तो थोड़ा सा वेट कीजिए दोस्तों, यहाँ पे जो है वीडियो में बने रहिएगा। चैनल में नए हो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए मैंने मोबाइल को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। तो देखिए कटर को, ब्लेड को जो है जितना मुझे ज़रूरत है उतना ही मैंने निकाला है क्या यहाँ पे। अगर आप ज़्यादा निकाल देंगे, यहाँ पे फुल निकाल देंगे, आप जब इसको कट करने लगेंगे तो ब्लेड का टूटने का चांसेस होता है। अगर टूट गया और हाथ में लग गया तो आपको बहुत ही ज़ोर से चोट लगने वाला है। तो देखिए मैं जितना मुझे चाहिए उतना ही मैं ब्लेड यहाँ पे निकाला हूँ। और देखिए आराम से आपको इस तरह से खींचना है और खींच करके देखिए आप सिर्फ देखते जाइए वीडियो को, आ, मैं किस तरह से इसको जो है कट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो तीन बार यहाँ पे खींच लिया है एक साइड में। और यहाँ पे भी मैंने देखिए जो हमने मेज़रमेंट किया है, जो मार्किंग किया है, वो मार्किंग एरिया को हम लोग को जो है सिर्फ मार्किंग करना है यहाँ पे कटर के ज़रिए। और ये कटर जो है आपको दो तीन बार आप खींचने लगोगे तो कटर जो है आराम से ये PVC board जो है इसका आर पार हो जाएगा और आराम से जो है एक स्ट्रेट जो है आप यहाँ पे कट करके निकाल सकते हो। तो देख सकते हो कटर जो है पूरी तरह से अंदर चला गया है। तो थोड़ा सा तिरछा किया हूँ मैं यहाँ पे कटर को। स्टार्टिंग में मैंने स्ट्रेट खिंचाया, अभी थोड़ा सा तिरछा करके मैं खींच रहा हूँ इसको। तो देखिए एक बार खींच लिया, दो बार में देखिए कटर जो है पूरा अंदर चला गया है। यानी कि अपना जो PVC board है इसका बोर्ड का जो है आर पार हो चुका है अपना कटर। देखिए एक बार खींचा और दो बार में देखिए आर पार हो गया। और जो बचा हुआ है आप जो है इस तरह से निकाल सकते हो। देखिए देखिए कितना आसानी से जो है मैं यहाँ पे जो है अपना जो PVC board है इसको मैं कट करके जो है यहाँ पे जो साइज़ हमने लिया है, यहाँ पे जितना स्विच अपने अपने लगाना है, जितना सॉकेट लगाना है, उसी साइज़ में मैंने यहाँ पे जो है कट कर लिया है। देख सकते हो आप कितना आसानी से मैंने इसको कट किया है। तो देखिए यहाँ पे स्विच वगैरह मैंने बिठा दिया है। बिठाने के बाद जो है आपको यहाँ पे देखिए इसको होल करने का तरीका भी मैं बहुत ही आसान तरीका यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पे पहले जो भी स्विच इंडिकेटर जो भी यहाँ पे लगने वाला है उसको पहले लगा देता हूँ। देखिए अगर बैठ नहीं रहा है तो इस तरह से जो है कटर को रख करके आप जो है थोड़ा सा हल्का सा यहाँ पे ऊपर नीचे से आप अपने अंदाजे से जो है इसको छील सकते हो। बहुत ही आसान आसानी से जो है ये छिल जाता है, क्योंकि कटर जो है बहुत ही शार्प होता है यहाँ पे। तो ये देख सकते हो ये इंडिकेटर जो है यहाँ पे बैठ चुका है। तो जितना भी यहाँ पे स्विच इंडिकेटर स्विचेस आपको लगाना है सभी को बिठा लेना है। बिठाने के बाद देखिए मैंने बिठा दिया है यहाँ पे। और इसको होल्ड करने के लिए देखिए इस तरह से मैंने एक मार्कर पेन का इस्तेमाल किया है और ये होल में मैंने इस तरह से मार्किंग कर दिया है।
और यहाँ पे देखिए आपको कोई भी स्विच का जो एंगल होता है आपको ऊपर नीचे होने वाला नहीं है, सभी स्विच जो है एक ही लेवल में होना है। और आपको ये चीज़ का भी ध्यान में रखना है, अगर नहीं हो रहा है तो आपको बोर्ड को जो है कट करके आपको इस तरह से एंगल बनाना है। तो देखिए मार्किंग मार्कर से जो हमने मार्किंग किया है मार्क देख सकते हो। और इस तरह से कोई भी एक पॉइंटेड चीज़ आपको बना लेना है। तो यहाँ पे देखिए हमने जो है पूरा होल कर दिया है। यहाँ पे कोई भी चीज़ आप बना सकते हो। यहाँ पे साइकिल का जो स्पोक होता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। उसको सिर्फ आपको जो है तेज़ करके पॉइंटेड बना देना है। तो यहाँ पे इस तरह से आप जो है ये पीवीसी जो बोर्ड होता है आपको बहुत ही आसानी से जो है बन जाता है, रेडी हो जाता है। आप खुद ही जो है बना सकते हो। यहाँ पे आपका समय बिल्कुल लगने वाला नहीं है। यहाँ पे छीनी हथौड़ी का आपको ज़रूरत नहीं है। जो चीज़ मैंने यहाँ पे दिखाया है वो चीज़ों को इस्तेमाल करके आप जो है इसको बहुत ही आसानी से आप बना सकते हो। तो अगर दोस्तों अगर कुछ भी डाउट है आपको पूछना है तो आप जो है कमेंट करके पूछ सकते हो मुझे। मैं हो सके तो अलग से जो है उसका भी वीडियो बना करके अपलोड कर दूंगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you.